Guys welcome back to Chandigarh beauty channel. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं एक बेबी प्रोडक्ट का रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ और जिस प्रोडक्ट का रिव्यू मैं आज की वीडियो में शेयर करूँगी ये हर किसी के घर में पाया जाता है, जिनके घर में छोटे बेबी होते हैं डेफिनेटली उनके घर में पक्का मिलेगा। तो जिसकी मैं बात कर रही हूँ वो है ये johnson baby shampoo. इसका ही रिव्यू आज की वीडियो में हम शेयर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इसको हम खरीद भी लेते हैं, लेकिन फिर भी हमारे माइंड में ये क्वेश्चन ज़रूर रहता है कि क्या हमारे बेबी के लिए सेफ़ है, हमारे बेबी के स्कैल्प पर इसका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होगा, हमारे बेबीज़ की आई आइज़ इससे इफेक्टेड तो नहीं होगी, या फिर हम क्या बड़े लोग भी इसको यूज़ कर सकते हैं कि क्या बेबी के छोटे बेबी के साथ साथ बड़े भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये सब क्वेश्चन अगर आपके भी माइंड में चल रहे हैं तो आज की वीडियो आपको देखनी है, आपके इन सब क्वेश्चन का आंसर आज की वीडियो के थ्रू आप तक पहुँचने वाला है। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले तो बात करते हैं इसकी पैकेजिंग की। तो पैकेजिंग की बात की जाए तो देखिए इस तरह की प्लास्टिक बोतल में आपको मिलेगा और ये मेरे पास मीडियम साइज़ वाली है, इससे बड़ा साइज़ भी आपको मिलेगा, उससे छोटा साइज़ भी आपको मिलेगा। तो ये मीडियम साइज़ वाली है, आपको लोकल मार्केट में भी ये आराम से मिल जाएगा। आप चाहे तो ऑनलाइन भी इसको परचेज कर सकते हैं, लेकिन मैंने लोकल मार्केट से इसको मंगाया था तो मेरे पास ये टू हंड्रेड एम एल वाला प्रोडक्ट है। इसमें बड़े वाली पैकेजिंग आती है, वो I think five hundred वाली आती है। और इसकी सेल्फ लाइफ की बात की जाए तो थ्री इयर्स इसकी सेल्फ लाइफ है और प्राइस इसका 200 हंड्रेड एम एल वाले का प्राइस है 155, यानी कि एक सौ पचपन रुपये में आपको ये मिलने वाला है। तो देखिए इसकी पैकेजिंग पर भी बहुत सारी चीज़ें इन्होंने मेंशन कर रखी है। और जहाँ तक बात की जाए प्रोडक्ट की तो देखिए लाइट वेट जो येलो कलर है इसका, काफ़ी लाइट येलो कलर का ये प्रोडक्ट है। और देखिए मेरे वाले में बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है, थोड़ा बहुत ही बचा है क्योंकि मैंने इसको अपने बेबी के लिए भी यूज़ किया है और वीडियो में आगे बताऊंगी कि कैसे मैंने इसको अपने लिए भी यूज किया है। तो देखिए johnson baby shampoo लिखा हुआ है इस पर आगे भी, और इसमें नो मोर टीयर्स, यानी कि आपके बेबी के आइज़ के लिए बिल्कुल सेफ़ है। अगर थोड़ा बहुत बाय चांस आपके बेबी के आइज़ में चला भी जाएगा तो आपके बेबीज़ के आइज़ पर ऐसा कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि ये इतना माइल्ड है, ये स्पेशली बेबी के लिए बना है। लेकिन फिर भी आप थोड़ा ध्यान रखें, जब आप बेबी के हेयर वॉश करें तो थोड़ा ध्यान रखें कि उसकी आंखों तक ना पहुंच पाए। लेकिन फिर भी जो केमिकल युक्त शैम्पू होते हैं वो अगर बेबी की आइज़ में चले जाते हैं तो आइज़ ख़राब होने का डर रहता है, आइज़ में रेडनेस आ जाती है। लेकिन इसके साथ ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी आप थोड़ा ध्यान के साथ इसको यूज़ करें। तो अभी फ्रेंड्स इस पे पीछे भी इन्होंने बहुत सारी चीज़ें लिख रखी है, जैसे ये माइल्ड है तो जी हाँ ये काफ़ी माइल्ड है। साथ ही साथ ना तो इसमें पैराबीन है और ना ही इसमें सल्फेट है, इसके इसमें कोई भी केमिकल इन्होंने ऐड नहीं किया है। तो ये केमिकल फ्री शैम्पू है। अगर आप अपने बेबी के लिए या प्लस अपने लिए भी कोई केमिकल फ्री शैम्पू ढूंढ रहे हैं तो तब आप इसको ट्राई कर सकते हैं।
तो डॉक्टर भी सलाह देते हैं कि इसको इसको आप यूज़ करिए। साथ ही साथ इसको अप्लाई कैसे करना है वो सब तरीका भी इसकी पैकेजिंग पर मेंशन कर रखा है। तो अप्लाई करने का तो तरीका भाई बिल्कुल सिंपल सा है। आपको पहले हेयर को गीला करना है, देन आपको इसको अप्लाई करना है, फिर आपको वॉश कर लेना है। तो अभी बात करते हैं कि इसकी फ्रेगरेंस कैसी है। तो काफ़ी माइल्ड है, जैसा कि ये माइल्ड शैम्पू है तो इसकी जो फ्रेगरेंस है वो वो भी काफ़ी माइल्ड है। इसको ओपन करने का तरीका बिल्कुल आसान सा है। इधर से आप देखिए, इधर थोड़ा इसकी पैकेजिंग पर अब यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ, ये थोड़ा इन्होंने बना रखा है इस तरह के। अगर आप यहाँ से इसको प्रेस करेंगे तो यहाँ पर एक छोटा सा होल है, इसके थ्रू आप अपना प्रोडक्ट बाहर निकाल पाएंगे। मेरे में थोड़ा बहुत ही बचा है तो ये अच्छे से नहीं आ रहा, तो लेकिन कोई नहीं, अगर मैं इसका यहाँ से कैप निकालूंगी तब भी ये आराम से बाहर आ जाएगा।
बेबी के लिए।
काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये। अगर आप अपने बेबी के लिए केमिकल फ्री शैम्पू ढूंढ रहे हैं तब आप इसको ज़रूर ट्राई करना। काफ़ी अच्छा जाना माना ब्रांड है, काफ़ी दिनों से, काफ़ी दिनों से क्या काफ़ी सालों से आप इसको मार्केट में देखते आए हैं, तो जाना माना ब्रांड है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है। वैसे मैंने जॉनसन के अदर्स प्रोडक्ट का रिव्यू भी अपने चैनल पर कर रखा है, अगर आपने नहीं देखी है तो वीडियो आई बटन पर है, आप चेक ज़रूर करना। बात आती है कि क्या बच्चों के साथ साथ इसको बड़े भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आपकी स्कैल्प पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है या फिर आपने हैवी ऑयलिंग अपने हेयर पर कर रखी है तब आपके हेयर को ये अच्छे से वॉश नहीं करेगा। लेकिन अगर आपकी स्किन ज़्यादा ऑयली नहीं है और ज़्यादा ऑयल भी आपने अपने हेयर पर नहीं लगा रखा है तब आपके हेयर को ये वॉश कर देगा। और अगर आप इसको यूज़ करेंगे, आपके हेयर ज़्यादा फ्रिजी हैं तो जितनी भी फ्रिजीनेस है आपकी हेयर की सब आउट हो जाएगी। लेकिन ज़्यादा ऑयली स्किन वालों के लिए, यानी कि जिनकी स्कैल्प ज़्यादा ऑयली है उनके लिए ये ज़्यादा अच्छा नहीं है, क्योंकि मैंने खुद इसको यूज़ किया है तो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पर ही मैं आपको बता रही हूँ। तो अगर आपकी स्कैल्प ज़्यादा ऑयली नहीं है तब आपके लिए ठीक है, अगर ऑयली है तब आपके लिए इतने अच्छे से वर्क नहीं करेगा, करेगा लेकिन अच्छे से वर्क नहीं करेगा। वैसे आप पेडिक्योर करते हैं तो पेडिक्योर में एज ए शैम्पू आप इसको यूज कर सकते हैं, तब भी आपको ये बेस्ट रिजल्ट देगा। तो इससे ही मैंने पेडिक्योर करके अपने चैनल पर दिखाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर है, आप चेक ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स, ये तो थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में जो रेड कलर का बेल आइकन है नीचे, उसको भी प्रेस ज़रूर करना और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मैं आपसे मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।